वेलकम दोस्तों, एक एच बी इंजीनियरिंग में आपका स्वागत है। आज हम आप बात करने वाले हैं Blue Star ductable यूनिट हो या package ac यूनिट हो, तो इन सभी Blue Star जो भी होती हैं ductable ac या package ac, तो हमें उसमें एक कॉमन एरर देखने को मिलता है इंडोर के, जो हमारा रिमोट दिया रहता है HP lp और cf। तो ये हमारा HP lp और cf क्या होता है और ये एरर क्यों शो करता है, तो इसके बारे में हम आज आपको बात करते हैं कि आखिर ये एचपी है, एलपी है और cf ये क्यों ज़्यादा आती है। तो इसका मेन रीज़न हमारा जो भी होती है ये आउटडोर से ही होती है। तो आपको HP lp cf देखने को मिल जाता है। तो एचपी क्या होता है, एलपी क्या होता है और cf क्या होता है। तो एचपी के बारे में बात करते हैं। एचपी का मतलब होता है हाई प्रेशर और एलपी का मतलब होता है लो प्रेशर और cf का मतलब कंडेंसर फैन। यानी जो भी हमारी हाई प्रेशर होता है, लो प्रेशर होता है और एक कंडेंसर फैन होता है। तो ये आप देख सकते हैं कि रिमोट में HP lp और cf एरर हमारा शो कर रहा है। तो हमें इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है कि सबसे पहले हम आउटडोर में जाते हैं। जब भी आउटडोर जो रहता है हमारा ductable यूनिट हो या package ac Blue Star का, तो हम उस ductable यूनिट के जो आउटडोर रहेगा तो उसमें जाते हैं और इसका ये HP lp cf है। तो हमारा एचपी क्या होता है, हाई प्रेशर होता है, स्विच होता है। एलपी का मतलब लो प्रेशर स्विच होता है, cf मतलब कंडेंसर फैन। अगर हमारा आउटडोर में अगर कंडेंसर फैन किसी कारणवश नहीं चलता है, स्टार्ट नहीं होता है, तो हम वहाँ पर जाकर देखते हैं। तो ये जैसे देख सकते हैं इंडोर है हमारा ductable यूनिट का इंडोर है और ये इंडोर इस टाइप का आपको देखने को मिलता है। और फिर से एक हमारा Blue Star का ये देख सकते हैं आउटडोर है। तो हम इसी आउटडोर में क्या करते हैं, जो भी हमारा HP lp cf है यहाँ से हमारा प्रॉब्लम मिलता है। ये आउटडोर का पूरा प्रॉब्लम है HP lp cf। तो हम आउटडोर के जाकर उसको अच्छे से चेक करते हैं कि जो हमारा हाई प्रेशर स्विच है और लो प्रेशर स्विच है और cf है, यानी cf का मतलब कंडेंसर फैन, हाई प्रेशर का मतलब एचपी, लो प्रेशर का मतलब एलपी। तो ये हमारी प्रॉब्लम क्यों आती है, तो सबसे पहले हम ये चेक करते हैं कि हाई प्रेशर स्विच और एलपी स्विच ये हमारे कहाँ लगी, जो भी हमारी कंप्रेसर होती है तो हाई प्रेशर हमेशा डिस्चार्ज लाइन में लगी रहती है और लो प्रेशर हमेशा आपका सक्शन लाइन में लगी रहती है। तो हमें ये चेक करना होता है कि high pressure low pressure switch ये काम अच्छे से कर रहा है कि नहीं, अगर नहीं है तो जो भी हमारे उसमें प्रोटेक्शन डिवाइसेस कंट्रैक्टर कॉन्ट्रैक्टर लगे रहते हैं तो हमें उसे अच्छे तरीके से चेक करना है कि उसमें पावर सप्लाई अच्छे से आ रहा है कि नहीं। एचपी अगर क्यों आता है, तो एचपी का मतलब आपको पता हो कि जब भी हमारी गैस का प्रेशर अगर ज़्यादा होगा, हाई प्रेशर होगा, तो हमारा ये आता है। और एलपी कब आएगा, अगर किसी कारणवश हमारा लो प्रेशर हो गया, गैस का रेफ्रिजरेंट शॉर्ट हो गया, गैस हो गया, तो ये हमारा लो प्रेशर। तो हमें गैस को प्रॉपर तरीका अच्छे से चेक करना चाहिए। और नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा मेन रीज़न होता है कि जब भी हमारा किसी जो कारणवश कंडेंसर फैन अगर स्टार्ट नहीं होता, पावर सप्लाई नहीं होता, तब भी हमारा ये एरर शो शो करता है। तो हमें सबसे पहले जितने भी हम कंडेंसर फैन या जो भी हमारे लगे रहते हैं तो इसमें हम कभी ये देखते देख सकते हैं कि इंडोर या आउटडोर में कहीं हमारा डस्टी तो नहीं है। ये सारी प्रॉब्लम अगर आप अच्छे से तरीके से चेक करते हैं, उसके बाद भी अगर ये शुरू करता है तो आपको सबसे पहले जो भी इंडोर का रिमोट होती है तो उसको हमें कंट्रोल क्या करना है, इसको रिप्लेस करना है। और जो भी आउटडोर की जो हमारी कॉन्ट्रैक्टर रहती है, कंट्रोल डिवाइस रहती है, उसको हमें अच्छे तरीके से चेक करना है और अगर नहीं होता है तो रिप्लेस करना है। ऐसे करने से आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
फिर आपको क्या करना होता है कि अगर नहीं इससे भी होता है तो आपको रिमोट में जो भी दिया रहता है तो उसमें एक रीसेट का बटन दिया रहता है, आप उस रीसेट बटन को एक बार उसको क्लिक करते हैं जिससे रीसेट कर सकते हैं, तो आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व हो जाती है। Thank you for watching this video.